नमस्कार मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आप लोगों को धर्म राज और पोपा बाई की कथा सुनाने जा रही हूँ बोलो जैशी मननारैन किसी गाउं में एक पोपा बाई रहती थी वो बहुत जादा नियम रत करती थी एक दिन उसने भाई वा भाभी से कहा कि मैं शादी नहीं करूंगी इसलिए मेरी जोपडी गाउं की बाहर बना दो और गाउं के सभी लोगों से कह दो कि वो अपनी गाई वो बच्छरों को मेरी यहां से घास फुस्क चरने को भेज़ दें जो बचा खुचा खाना है वो मुझे खाने को दे दे एक दिन नगर का राजा शिकार खेलने जंगल में आया और गाउं के बाहर जंगल के पास बनी जोपडी देखकर रुग गया जोपडी के पास जाकर उसने आवाज लगाई की कौन है लेकिन भीतर से कोई आवाज ना आने पर वह लगातार दरवाजा खटखटाता रहा तब पोपा बाई उठी और कहने लगी की कौन हो तुम जो बार बार दरवाजा बजा रहे हो क्यूं आवाज लगा रहे हो राजा ने कहा कि मैं यहां का राजा हूँ और तुम्हारे साथ विवाग करूंगा पोपा बाई ने कहा कि जहां से आये हो वहीं चले जाओ मैं किसी पराय आदमी का मूँ नहीं देखती हूँ राजा ने पोपा भाई की एक नहीं सुनी और उसे जबरदस्ती उठा कर ले गया तब पोपा भाई ने राजा को शाप दिया कि उसका सारा राजपाट नश्ट हो जाएगा महल में आने पर राजा की रानियों ने सारी बात सुनकर राजा से अनुरोध किया कि इसे वहीं वापिस छोड़ आओ राजा जब पोपा भाई को वापिस जोपड़ी में छोड़ने जाने लगा तो रास्ते में पाप की नदी आई जिसमें वाप डूप गया पोपा भाई धर्मराज जी के अहां पहुंची और धर्मराज जी ने उन्हें स्वर्ग का राज दे दिया एक बार एक सेट वह से ठानी मृत्यू लोग से स्वर्ग लोग आए तो उसके द्वार बंद देख कर वह धर्मराज जी के द्वार खोलने का अगरा करते हैं धर्मराज जी कहते हैं इस द्वार पर पोपा भाई का राज है इस पर सेट से ठानी कहते हैं कि हम पोपा भाई को नहीं जानते हैं धर्म राज जी उन दोनों की बात सुनकर कहते हैं कि तुम दोनों साथ दिन तक मृत्यू लोग में रहो, आठ खोपरा से राई भर कर, पांच कपड़े उपर रख कर, कहानी सुनकर उद्यापन करना, और कहना की राज है पोपा भाई, लेखा लेगी राई राई का, सारे बोल पोपा भाई की जै, भोलो जै शीमन नारायड, अगर आपको मेरी यह कथा अच्छी लगी हो, तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और कमेंट में जै शीमन नारायड जरूर लिखें